आसमान के बीचों बीच एक बेहोश आदमी बहुत तेज गति से गिर रहा है। उसका नाम रॉयस है और वह घने जंगल के पेड़ों से होकर ज़मीन पर गिरने से ठीक पहले अपना पैराशूट खोलने के लिए ठीक समय पर उठता है, जिससे वो बेहोश हो जाता है। कुछ सेकंड बाद वो फिर उठता है और पाता है कि उसे नहीं पता कि वो कहाँ है या वो वहाँ कैसे पहुँचा, लेकिन कम से कम उसके पास अभी भी भाड़े के हथियार और कपड़े हैं। तभी एक और आदमी उसके बगल में गिर जाता है। कुचलो, जो मैक्सिकन कार्टेल का हिस्सा है, अपने हथियारों का लक्ष्य रॉयस पर रखता है, लेकिन इससे पहले कि वे प्रतिक्रिया कर पाते, एक तीसरा आदमी उनके बीच आ जाता है। उनका पैराशूट नहीं खुला, इसलिए उनकी मौके पर ही मौत हो गई। अचानक कोई उन पर गोलियाँ चला देता है और रॉयस तेज़ी से आगे बढ़ता है और गोलियों को डुबो देता है और शूटर के पीछे आ जाता है। निकोलाई एक रूसी कमांडो है और आखिरी बात जो उसे याद रहती है वह है युद्ध में रहना। रॉयस और कुचिलो का भी यही अनुभव था। वे अपने दिनों से गुजर रहे थे जब एक रोशनी चमकी और उन्हें झकझोर कर रख दिया, फिर वे आकाश में दिखाई दिए। जब वे पीछे मुड़ते हैं तो वे इजराइल रक्षा बलों के एक स्नाइपर इसाबेल को अपने हथियार से उन पर निशाना साधते हुए पाते हैं। वो बताती है कि वो कई जंगलों में गई है, लेकिन वो इस जंगल को नहीं पहचान पाई और उसने और भी लोगों को गिरते हुए देखा है। वे दूसरों की तलाश के लिए एक साथ निकलने के लिए सहमत हो जाते हैं, इस बात से अनजान की पास में याकूब सदस्य हेंजो उन्हें देख रहा है। वो उनका पीछा करने की कोशिश करता है, लेकिन जब उसके जूते कीचड़ को छूते हैं तो हेंजो उन्हें उतारने का फैसला करता है। समूह जंगल में गहराई तक जाता है और दो लोगों को लड़ाई के बीच पाता है। मोम्बासा में मौत की सजा पाने वाला कैदी खड़ा है, जो एक दक्षिण अफ्रीकी संगठन का विद्रोही है। पुरुष अपनी लड़ाई तब समाप्त करते हैं जब वे दूसरों को देखते हैं और एक साथ रहने के लिए सहमत होते हैं क्योंकि संख्या में ताकत होती है। फिर खड़ा एक पेड़ पर किसी आदमी का उल्लेख करता है। ये है डॉक्टर एडविन, जिनका पैराशूट एक शाखा में फंस गया था। रॉयस ने शाखा पर गोली चलाकर और उसे एक झील में गिराकर उसे बचाया। फिर एडविन ने बाकी सभी लोगों की तरह वही कहानी साझा की, जिन्हें पता नहीं था कि वे कहाँ हैं या क्या हो रहा है। जैसे जैसे समूह आगे बढ़ता रहता है, इसाबेल को स्टेन की खौफनाक और गंदी टिप्पणियों को नजरअंदाज करना पड़ता है। अंततः वे हेंजो को कीचड़ में पाते हैं, लेकिन वह फंसा नहीं है, वो जम गया है क्योंकि उसे एक अजीब कुलदेवता मिला है जिसके नीचे बहुत सारी हड्डियाँ हैं। मोम्बासा टिप्पणी करते हैं कि कोई शिकारी ट्राफियाँ ले रहा होगा और उनकी संस्कृति में सबसे अच्छी ट्राफियाँ पाने वाले योद्धा को सबसे अधिक सम्मान मिलता है। निकोलाई को लगता है कि यह किसी तरह का परीक्षण है, लेकिन इसाबेल इससे सहमत नहीं है क्योंकि उनमें से सभी सैन्य नहीं हैं। कुचिलो सोचता है कि यह फिरौती है, स्टेन का कहना है कि यह एक प्रयोग है, और फिर अचानक वे सोच रहे हैं कि क्या वे मर चुके हैं और यह नरक है। रॉयस ने उन सभी को चुप करा दिया और कहा कि कारण मायने नहीं रखता, उन्हें भागने का रास्ता खोजने की जरूरत है। समूह रॉयस का अनुसरण करता है और जैसे ही वे जंगल पार करते हैं, निकोलाई एक सुंदर फूल को छूना चाहता है। हालाँकि एडविन ने उसे ये कहते हुए रोक दिया कि यह जहरीला है और इससे पूरी तरह पक्षाघात हो जाएगा। निकोलाई आभारी है और भविष्य में एडविन की रक्षा करने का वादा करता है। कुछ और आगे बढ़ने के बाद इसाबेल रॉयस को धीमी गति से चलने के लिए कहती है और उसे कुछ दिखाती है। वो एक कामचलाऊ दिशा सूचक यंत्र बनाती है और उसे पानी पर रखती है, लेकिन वो चक्कर लगाना बंद नहीं करता है। बदले में रॉयस बताते हैं कि उनके आने के बाद से सूरज नहीं निकला है, इसलिए इधर उधर घूमना कठिन होगा।
वो इसाबेल को यह भी बताता है कि चूँकि वे सभी खतरनाक लड़ाके और एक डॉक्टर हैं, इसलिए उसका सिद्धांत यह है कि उन्हें सावधानीपूर्वक चुना गया था। इसाबेल का अनुमान है कि भाड़े का सैनिक बनने से पहले रॉयस एक सैनिक हुआ करता था, लेकिन उसने अधिक कुछ कहने से इनकार कर दिया। अधिक चलने के बाद समूह एक पिंजरे के पास आता है और उसे ढकने वाली चादर को ध्यान से हटाता है, लेकिन उसे खाली पाता है। ऐसा लगता है कि पिंजरा भी उन्हीं की तरह गिराया गया था और खून के धब्बे से पता चलता है कि उसमें कोई जीव था। जब वे ऊपर देखते हैं तो उन्हें पेड़ों पर गिरे हुए पिंजरों का एक गुच्छा फंसा हुआ मिलता है, जिसका अर्थ है कि उन्हें बहुत सारा साथ मिलेगा। फिर समूह आगे बढ़ता रहता है और अचानक मोम्बासा एक शाखा से टकरा जाता है, जिससे गलती से जाल लग जाता है। जल्द ही चीज़ों का एक समूह उन्हें मारने की कोशिश कर रहा है। एक विशाल झूलता हुआ पेड़ का तना, गिरती हुई लकड़ी के ढेरों का एक गुच्छा और यहाँ तक कि एक विशाल भालू का जाल भी, लेकिन वे उन सभी को चकमा दे देते हैं। इसाबेल दौड़ती है और एक गड्ढे में गिर जाती है, कुछ देर तक टिके रहकर जीवित रहने का प्रबंधन करती है। किनारा, रॉयस उसके पास दौड़ता है और गिरने से ठीक पहले उसे बचाता है, फिर इसाबेल जाल के पीछे वाले व्यक्ति को ढूँढने के लिए अपने हथियार पर स्कोप का उपयोग करती है, लेकिन उसे पता चलता है कि वो पहले ही मर चुका है। विघटन का आकलन करते हुए एडविन ने उल्लेख किया कि उस व्यक्ति को मरे हुए दो सप्ताह हो गए हैं और निकोलाई ने जेबों की जाँच की तो पता चला कि वह यूएस स्पेशल फोर्स का सैनिक था। रॉयस को एहसास होता है कि जाल उनके लिए नहीं थे, बल्कि जिसने उस आदमी को मारा, उसके लिए जाल थे। जाल की स्थिति के कारण वो जाल को उनसे कहीं अधिक बड़ा मानता है। जैसे ही वे फिर से आगे बढ़ना शुरू करते हैं, मोम्बासा को लगता है कि पेड़ों के बीच कुछ है, लेकिन वह इसे अनदेखा करने का फैसला करता है। हालाँकि वो गलत नहीं है, कोई उन्हें इंफ्रारेड तकनीक से देख रहा है और वे जो कुछ भी कहते हैं उसे दोहरा रहा है। कुछ क्षण बाद वे जंगल के किनारे तक पहुँचने और आकाश की ओर देखने में कामयाब हो जाते हैं, लेकिन उन्हें एक बड़ा झटका लगता है। अजीब ग्रहों और सितारों का एक समूह संकेत देता है कि वे पृथ्वी पर नहीं हैं। रॉयस ने फैसला किया कि उन्हें ये पता लगाना होगा कि उन्हें वापस भेजने के लिए कहने के लिए उन्हें यहाँ किसने रखा है। समूह जंगल में फिर से प्रवेश करता है और अचानक एक ड्रोन तेज़ी से सिर के पास उड़ता है, जिससे स्टैन घबरा जाते हैं। वह अपनी बंदूकों की कमी के बारे में शिकायत करता है और मोम्बासा को एक बंदूक के लिए धमकी देता है, लेकिन इससे पहले कि वे दूसरी लड़ाई शुरू कर सकें, उन्हें जंगल से गुर्राने की आवाज़ सुनाई देती है। उसी समय एक भयानक जानवर उनकी ओर दौड़ता हुआ दिखाई देता है और समूह तुरंत गोलियाँ चला देता है। जानवर को तुरंत मार दिया जाता है, लेकिन उसकी तरह के और भी जानवर आने वाले हैं। चूँकि उनके पास बंदूकें नहीं हैं, एडविन और स्टैंस भागने लगते हैं। यात्रा के दौरान एडविन के पीछे एक राक्षस आता है, लेकिन इसाबेल एक सटीक शॉट से उसे मार देती है। जबकि निकोलाई और हैंचो एक अन्य जानवर को मार गिराते हैं, रॉयस केवल अपने चाकू का उपयोग करके एक को मार डालता है। स्टैन पर भी एक राक्षस कूद पड़ता है और वह चाकू से अपना बचाव करने की पूरी कोशिश करता है। सौभाग्य से मोम्बासा आता है और कुछ शॉट्स के साथ प्राणी को मार देता है। एडविन एक पेड़ पर चढ़ जाता है जबकि इसाबेल को एक जानवर ने घेर लिया है और वह खुद को हटाने के बारे में सोचती है, लेकिन उसी समय जंगल में एक सीटी सुनाई देती है और सभी जानवर अचानक भाग जाते हैं।
बाद में, समूह फिर से एकजुट होता है और एक सरल निष्कर्ष पर पहुँचता है, उनका शिकार किया जा रहा है। वे जीव दुश्मन का परीक्षण करने वाले शिकारी कुत्ते थे और सीटी ने उन्हें वापस बुला लिया। ग्रह एक विशाल शिकारगाह है और पिंजरों में लाए गए सभी प्राणी शिकार के रूप में काम करते हैं। अचानक मोम्बासा को पता चलता है कि कोई गायब है और उन्हें पेड़ों के बीच कुचिलों की मदद के लिए पुकारने की आवाज़ सुनाई देती है। समूह शोर का पीछा करता है और कुचिलों को गंभीर चोटों के कारण अपने घुटनों पर पाता है, इसलिए इसाबेल उसकी मदद करने के लिए करीब आने की कोशिश करती है। हालाँकि रॉयस ने उसे रोक दिया और कहा कि यह एक जाल है और एक पत्थर फेंककर इसे साबित किया। स्टैंस बताते हैं कि वे उसके लिए कुछ नहीं कर सकते हैं और अन्य लोग इसाबेल के विरोध को नजरअंदाज करते हुए सहमत होते हैं। जैसे ही लोग चले जाते हैं, इसाबेल कुचिलो की पीड़ा को समाप्त करने का फैसला करती है और उसे गोली मार देती है, हालाँकि वो उसे फिर से मदद मांगते हुए सुन सकती है। इसाबेल भाग जाती है क्योंकि यह पता चलता है कि कुचिलो पहले ही मर चुका था और आवाज़ छाया में शिकारी द्वारा इस्तेमाल की गई रिकॉर्डिंग थी, जो अब भी देख रहा है। समूह कुछ देर तक चलता रहता है और रॉयस कुछ सुरागों का विश्लेषण करता है जिससे उसे यह अनुमान लगाना पड़ता है कि दुश्मन कैसे व्यवहार करता है। ये शिकारी चाहता है कि वे भागें, इसलिए रॉयस सोचता है कि उन्हें कुत्ते के निशानों का अनुसरण करना चाहिए और पहले शिकारी तक पहुँचना चाहिए। कुछ क्षण बाद, समूह को एक शिविर मिलता है और वो खौफनाक दृश्य देखकर निराश हो जाता है। विभिन्न नस्लों के शव खूंटों पर लटके हुए हैं और ज़मीन विभिन्न प्राणियों के अवशेषों से ढकी हुई है, जो इस बात की पुष्टि करता है कि केवल मनुष्यों को ही शिकार के रूप में इस ग्रह पर नहीं लाया गया है। शिविर के पीछे, वे एक विशाल बदसूरत प्राणी को शिकारी के रूप में जाना जाने वाले खंभे से बंधा हुआ देखकर चौंक गए। जबकि रॉयस ने नोटिस किया कि इसाबेल को इस पर अजीब प्रतिक्रिया हो रही है, निकोलाई करीब आता है और एलियन पर अपने हथियार से वार करता है, केवल प्राणी उन पर दहाड़ने के लिए क्योंकि वह वास्तव में जीवित है। इसाबेल कहती है कि उन्हें तुरंत चले जाना चाहिए, लेकिन एडविन ने नोटिस किया कि रॉयस चला गया है। अचानक भालों का एक झुंड बाहर निकलता है और मोम्बासा को मार डालता है, जिससे रॉयस छाया से बाहर निकलता है और बेतहाशा गोलीबारी शुरू कर देता है। अन्य लोग उसकी मदद करते हैं और गोलियों की इतनी बड़ी लहर से पता चलता है कि शिकारी भी एक शिकारी है जो एक क्लोकिंग डिवाइस का उपयोग कर रहा है। जैसे ही शिकारी गोली चलाता है, समूह भागने लगता है। उन पर लेजरों से हमला किया गया, जिससे हर जगह विस्फोट और आग की लपटें पैदा हुई। जैसे ही वे भागते हैं, समूह एक पहाड़ी से लुढ़कता है और एक चट्टान से नदी में गिर जाता है। वे सुरक्षा के लिए तैरना शुरू कर देते हैं, इस बात से अनजान कि एक ड्रोन उनके स्थान का पता लगाता है और उसे वापस शिविर में ले जाता है, जहाँ पता चलता है कि कुल तीन शिकारी शिकारी हैं। एक बार जब समूह एक गुफा में सुरक्षित हो जाता है तो इसाबेल उन्हें चारे के रूप में इस्तेमाल करने के लिए रॉयस पर हमला करती है। हालाँकि रॉयस को इसका अफसोस नहीं है क्योंकि अब वे अंततः जानते हैं कि उनके पीछे कौन है और उनकी ताकत और शिकार के तरीकों के बारे में कुछ विवरण है। फिर रॉयस ने इसाबेल को शिकारी के प्रति उसकी प्रतिक्रिया के बारे में बताते हुए कहा कि उसने उसे पहले भी देखा होगा। इसाबेल स्वीकार करती हैं कि उन्होंने एक कहानी सुनी है कि इन जैसे दिखने वाले एलियंस को उन्नीस सौ सत्तासी में ग्वाटेमाला में देखा गया था, जो पहली फ़िल्म का संदर्भ है। रॉयस एक रक्षात्मक परिधि स्थापित करना चाहता है और शिकारियों को चोक पॉइंट पर मजबूर करना चाहता है और अन्य लोग मदद करना स्वीकार करते हैं। वे जंगल में अपनी स्थिति लेते हैं और इसाबेल अपने दायरे से पेड़ों के बीच हलचल को नोटिस करती है, लेकिन दुश्मन उन पर हमला नहीं कर रहा है, इसलिए रॉयस को लगता है कि उन्हें जाल के बारे में पता चल सकता है।
वे योजना बदलते हैं और एडविन को चारे के रूप में उपयोग करते हैं, इसलिए वो जंगल से होकर भागता है जब तक कि दुश्मन उनका पीछा करना शुरू नहीं कर देता। इसाबेल शिकारी को मार गिराने के लिए अपने स्नाइपर कौशल का उपयोग करती है, फिर समूह शव के पास पहुँचता है और पता लगाता है कि यह कोई शिकारी नहीं है, बल्कि वास्तव में पिंजरे से एक और शिकार है। हालाँकि यह वह प्राणी नहीं है जिसे उसने मार डाला क्योंकि वह चूक गई थी और उसकी गोली एक पेड़ पर लगी थी। अचानक उन्हें एक आवाज़ सुनाई देने लगती है और कोई रॉयस के पीछे एक क्लोकिंग डिवाइस का उपयोग करते हुए दिखाई देता है। शिकारी अपना मुखौटा उतार देता है और बताता है कि वह शिकारी नहीं है, वह वास्तव में नोलैंड नामक एक अन्य इंसान है, जो शिकारियों द्वारा सुनाई देने से बचने के लिए उन्हें कम ज़ोर से आवाज़ करने के लिए कहता है। नोलैंड ने समूह के आने के बाद से उन्हें सुना है और यह संकेत देने के बाद कि तूफ़ान आ रहा है, वो उन सभी को अपने ठिकाने पर वापस लाता है, जो एक पुराने टूटे हुए जहाज़ में है। नोलैंड भी सेना में था और उसे दस सीज़न पहले एक बॉक्स में यहाँ छोड़ दिया गया था, वो उस बैच से एकमात्र जीवित व्यक्ति बन गया। तब से वह छिपा रहा और शिकारियों और उनके पीड़ितों से बचकर बच गया। यहाँ रहना ज़ाहिर तौर पर उस पर भारी पड़ा है क्योंकि कभी कभी वह किसी काल्पनिक दोस्त से बात करता है। नोलैंड भी शिकारी के बारे में कुछ बातें जानता है क्योंकि उसने दो या तीन को मार डाला है। मनुष्यों के गर्मी हस्ताक्षर को छिपाना महत्वपूर्ण है ताकि पता न लगाया जा सके। ऐसा भी लगता है कि बड़े शिकारियों और छोटे शिकारियों में आपस में नहीं बनती है, जो बताता है कि उन्होंने जिसे बंधा हुआ देखा था ऊपर। हर सीज़न में नए शिकार लाए जाते हैं और तीन शिकारी शिकार करने के लिए नई तकनीक और रणनीति के साथ आएँगे क्योंकि वे लगातार विकसित हो रहे हैं। रॉयस को एहसास है कि अगर शिकारी हर मौसम में वापस आते रहेंगे तो उनके पास एक जहाज़ होना चाहिए, लेकिन नोलैंड का कहना है कि वे इसे चलाने में सक्षम नहीं होंगे। इसके बाद नोलैंड बिस्तर पर चला जाता है और समूह कुछ देर तक बातचीत करता है। निकोलाई एडविन को अपने बच्चों की तस्वीर दिखाता है और स्टेन उन्हें अपनी बहन का एक डरावना टैटू दिखाता है। हैंजो को एक समुराई तलवार मिलती है और वह उसकी तारीफ़ करता है, जिससे एडविन को एहसास होता है कि वह अंग्रेज़ी बोलता है। उसे आश्चर्य होता है कि हेंजो ने अब तक एक शब्द भी क्यों नहीं कहा, और हेंजो ने खुलासा किया कि उसकी उंगलियाँ गायब हैं क्योंकि उसे बहुत अधिक कहने के लिए दंडित किया गया था। इसाबेल ने रॉयस के साथ अपने सिद्धांत को साझा किया कि उन्हें इसलिए चुना गया क्योंकि पृथ्वी पर वे शिकारी थे और इसलिए राक्षस भी थे, लेकिन रॉयस को जहाज़ खोजने का जुनून है, और वह सोचता है कि वह शिविर में पकड़े गए शिकारी को इसे उड़ाने के लिए मना सकता है क्योंकि दुश्मन का शत्रु मित्र है। अचानक कमरे में धुआँ भरने लगता है और उन्हें पता चलता है कि नोलैंड चला गया है। दरवाज़ा भी बंद है, इसलिए एडविन को लगता है कि नोलैंड उनकी सारी चीज़ें चुराने के लिए उन्हें मारने की कोशिश कर रहा होगा। जबकि नोलैंड को बाहर आग भड़काते हुए दिखाया गया है, रॉयस ने दीवार पर एक बम विस्फोट किया जिससे नोलैंड भाग गया लेकिन दीवार में दरार तक नहीं आई। हालाँकि रॉयस इसे तोड़ने की कोशिश नहीं कर रहा था, उसने पास के शिकारी का ध्यान आकर्षित करने के लिए जानबूझकर शोर मचाया। योजना काम करती है और जल्द ही नोलैंड को पता चलता है कि दालान को एक शिकारी ने अवरुद्ध कर दिया है, जो तुरंत लेजर का उपयोग करके नोलैंड को उड़ा देता है। फिर समूह के कमरे में एक छोटी सी पहुँच बनाने के लिए एलियन दीवार पर लगे एक पैनल से टकराता है, लेकिन ये सिर्फ़ उनके साथ खिलवाड़ करने के अलावा और कुछ नहीं करता है। रॉयस सावधानी से करीब आता है और अपनी बंदूक नीचे रख देता है।
बंदूक से छेद में फायर करके ये पुष्टि कर ले कि शिकारी कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। समूह पैनल को धक्का देकर अंततः भाग जाता है। अब उन्हें कुछ बहुत ही अंधेरे गलियारों से होकर बाहर निकलने का रास्ता खोजना होगा। बाहर जाते समय एडविन गलती से समूह से अलग हो जाता है और मदद के लिए चिल्लाना शुरू कर देता है क्योंकि वो एक और आग जलाता है, जिस पर शिकारी का ध्यान जाता है। एडविन अंधेरे में गुर्राहट सुनता है और तब तक भागता है जब तक कि उसे समूह दोबारा नहीं मिल जाता। वो मदद की भीख माँगता है, लेकिन समूह उसके बिना ही जाने का फैसला करता है। तभी सामने शिकारी आ जाता है। एडविन लेकिन इससे पहले कि वो हमला कर सके, निकोलाई मदद के लिए आता है। एडविन भागता है जबकि निकोलाई एलियन से लड़ता है, लेकिन वो अधिक समय तक नहीं टिक पाता। शिकारी निकोलाई पर वार करता है और उसे अपने ब्लेड से उठा लेता है, इसलिए निकोलाई डेटोनेटर को सक्रिय करने से पहले एलियन के चेहरे पर थूकने का मौका लेता है। परिणामी विस्फोट से उन दोनों की मौत हो जाती है और जहाज़ में एक शॉकवेव फैल जाती है, लेकिन समूह समय रहते बाहर निकलने में सफल हो जाता है। जहाज़ के बाहर स्टैंस इस तथ्य का जश्न मनाना शुरू कर देते हैं कि उन्होंने एक एलियन को मार डाला, लेकिन अचानक एक शिकारी ने उसे नीचे गिरा दिया जो अब उसकी अदृश्यता को बंद कर रहा है। जानवर रॉयस को मारने वाला है, लेकिन स्टैंस उस पर कूद पड़ता है और दूसरों को भागने के लिए कहते हुए शिकारी को चाकू मारना शुरू कर देता है। अपने शिकार को खोने से क्रोधित शिकारी उसे फेंक देता है, ज़मीन पर गिर जाता है और उसकी रीढ़ की हड्डी टूट जाती है। फिर वह दहाड़ता है और तीसरे शिकारी का ध्यान आकर्षित करता है, जो दौड़ते हुए समूह द्वारा छोड़े गए ट्रैक का अनुसरण करना शुरू कर देता है।
है।
बाकी तीनों के चले जाने के बाद हेंजो ने अपनी जैकेट उतार दी और समय रहते अपने कटाना को खोल दिया, ताकि शिकारी उसे ढूंढ सके, और वो उसका ब्लेड भी निकाल लेता है। एक भयंकर तलवारबाजी शुरू हो जाती है और यद्यपि हेंजो को कई बार एलियन की ताकत से दूर धकेल दिया जाता है, फिर भी वो उसका पेट काटने में कामयाब हो जाता है। कुछ और वार करने के बाद वे एक ही समय में एक दूसरे पर हमला करते हैं और दोनों ज़मीन पर गिर जाते हैं और एक ही समय में मर भी जाते हैं। इस बीच एडविन गलती से जाल पर पैर रख देता है और चल नहीं पाता। रॉयस बताते हैं कि जाल मारने के लिए नहीं बल्कि दुश्मन को पकड़ने के लिए था और एडविन अब पूरी तरह से मर चुका है। जैसा कि रॉयस का कहना है कि उन्हें या तो एडविन को पीछे छोड़ देना चाहिए या उसे फंसाना चाहिए। एडविन ने उन्हें निकोलाई की पारिवारिक तस्वीर दिखाई, ये दिखाते हुए कि यह उसके अपने बच्चे हैं। इसाबेल ने एडविन को छोड़ने या चोट पहुँचाने से इनकार कर दिया, इसलिए रॉयस अकेला चला गया। क्षणों बाद रॉयस शिविर में पहुँचता है और पकड़े गए शिकारी से बात करता है और इस ग्रह को छोड़ने के बदले में आज़ादी की पेशकश करता है। जब एलियन पुष्टि करता है कि वह उसे समझ सकता है, तो रॉयस उसे रिहा करने के लिए जंजीरें काट देता है और शिकारी उसे गर्दन से पकड़कर जवाब देता है। करीब से देखने के बाद जानवर रॉयस को छोड़ देता है और अपने उपकरण को सक्रिय करते हुए उसे वापस लगाने के लिए उसका मुखौटा उठाता है। अपने बाह के बंधन पर शिकारी ब्रह्मांड का एक तारा मानचित्र खींचता है और अपने अंतरिक्ष यान को बुलाने से पहले सौदा तय करते हुए पृथ्वी ग्रह पर रुकता है।
इस बीच, इसाबेल एडविन को चलने में मदद कर रही है, लेकिन वे एक जाल पर पैर रख देते हैं और जाल में फंस जाते हैं। तीसरा शिकारी उनका इंतज़ार कर रहा है और तुरंत उन्हें वापस शिविर में खींचना शुरू कर देता है, जहाँ वह मनुष्यों को एक गड्ढे में फेंक देता है, ये देखने से पहले कि उसका विदेशी शिकार अब स्वतंत्र है। दोनों शिकारी तुरंत लड़ना शुरू कर देते हैं और रॉयस मौके का फ़ायदा उठाकर जहाज़ की ओर भागता है। जैसे ही अंतरिक्ष यान उड़ान भरता है, शिकारी लड़ते रहते हैं और कुछ प्रहार और गोलीबारी के बाद उनका पीछा करने वाला एलियन जहाज़ के मालिक पर हावी हो जाता है और उसका सिर काट देता है। अपनी जीत का जश्न मनाने के बाद शिकारी जहाज़ को दूर तक जाने से पहले ही उड़ा देता है। गड्ढे में इसाबेल कहती है कि उसे एडविन की मदद करने के लिए रुकने का कोई अफसोस नहीं है, जो उसे पीछे से आश्चर्यचकित करता है और अपने जहर से धके स्कैल्पेल से उस पर हमला करता है। ये पता चला कि एडविन एक मनोरोगी हत्यारा है और वह अन्य राक्षसों के साथ घर जैसा महसूस करता है, इसलिए वह इस ग्रह पर रहना चाहता है। वो इसाबेल को मारने ही वाला है कि अचानक रॉयस आ जाता है क्योंकि वो अंत में जहाज़ तक नहीं पहुँच पाया। रॉयस उन दोनों को गड्ढे से बाहर निकलने में मदद करता है और इसाबेल उसे एडविन के बारे में बताना चाहती है, लेकिन जहर के कारण होने वाला पक्षाघात उसे बोलने नहीं देता। दूर जाने के बाद गड्ढे से रॉयस इसाबेल की जाँच करता है और एडविन उसे पीछे से आश्चर्यचकित करने की कोशिश करता है, लेकिन रॉयस तेज़ी से प्रतिक्रिया करता है और उसे अपने जहर से घायल करने के लिए उसकी गर्दन पकड़ लेता है। इसके बाद रॉयस बूबी एडविन को फंसाता है और उसे खोजने के लिए शिकारी के पास छोड़ देता है। जब एलियन करीब आता है और एडविन को छूता है तो यह हथगोले का एक समूह सक्रिय करता है जो डॉक्टर को मारता है, आग लगाता है और शिकारी को उड़ने के लिए भेज देता है। एक बार जब जीव ठीक हो जाता है तो वह पाता है। रॉयस उसका इंतज़ार कर रहा है, लेकिन रॉयस आग की लपटों को भड़काता है और एलियन के इंफ्रारेड सेंसर के साथ खिलवाड़ करने के लिए उनके बीच छिप जाता है, जो देखने का एकमात्र तरीका है। फिर रॉयस एक कुल्हाड़ी पकड़ लेता है और इधर उधर दौड़ना शुरू कर देता है, शिकारी को मारता है और आग की लपटों में भागता है और फिर प्रक्रिया को दोहराता है। कई बार मार खाने के बाद शिकारी रॉयस के दिल की धड़कन का पता लगाने पर ध्यान केंद्रित करता है और जिस पेड़ के पीछे रॉयस छिपा हुआ है उस पर गोली चला देता है, जिससे उसे चोट लग जाती है। फिर एलियन रॉयस को इधर उधर फेंकना शुरू कर देता है, लेकिन इससे पहले कि वह उसे मार सके, इसाबेल अपने हथियार तक पहुँचने के लिए उसके शरीर को खींचती है और गोली मार देती है। एलियन को चोट लगी है, लेकिन वो अभी भी जीवित है और इसाबेल के कंधे पर खंजर से वार करता है, इसलिए रॉयस अपनी कुल्हाड़ी वापस लाने के लिए ध्यान भटकाने का उपयोग करता है और शिकारी पर बार बार वार करता है। फिर वह अंततः एलियन का सिर काटकर लड़ाई समाप्त करता है। बाद में रॉयस इसाबेल के साथ फिर से मिल जाता है और साथ में वे देखते हैं कि कैसे आसमान से और अधिक पिंजरे गिरने लगते हैं। रॉयस ने घोषणा की कि उन्हें जल्द ही जाने का रास्ता खोजना होगा। सदस्यता लेना और सूचनाएँ चालू करना सुनिश्चित करें ताकि आप इस तरह के और वीडियो देख सकें। देखने के लिए धन्यवाद।